एक सबसे इंपॉर्टेंट सूचना कि अगर आप स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट में है, रोज़ ट्रेडिंग करके कमा रहे हैं, तो ये जो मैं अभी बोलने वाला हूँ वो आपके काम का नहीं है। लेकिन अगर आप लॉस में हैं तो ये मैसेज सिर्फ आपके लिए है। हर इंसान के लॉस करने की एक लिमिट होती है और वो कब तक लॉस कर पाएगा, फाइनली लाख, दो लाख, तीन लाख के लॉस के बाद मार्केट को बंद करके बाहर चला जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं लॉस को बंद करके प्रॉफिट कमाना, तो 25 फरवरी से शुरू हो रही है स्टॉक मार्केट मास्टर क्लास, जहां पर हम आपको बच्चों की तरह सिखाएंगे और कोई भी सीख सकता है बेसिक से एडवांस तक, क्योंकि हम हाथ पकड़ के सिखाते हैं। और साथ में सबसे प्यारी चीज़ है, हम आपको रिवीजन क्लास भी देते हैं। आपका दिल करता है कैश में काम कीजिए, फ्यूचर में काम कीजिए, ऑप्शन में काम कीजिए, निफ्टी में काम कीजिए, बैंक निफ्टी में काम कीजिए, करेंसी में काम कीजिए, कहीं भी आप काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे प्यारी चीज़ इसमें हम आपको स्ट्रेटजी भी देते हैं, स्क्रीनर भी देते हैं। इतनी सारी चीज़ें जो लाखों रुपए की फ़ी में मिलती है वो बहुत मामूली फ़ी में देते हैं। और सबसे प्यारी चीज़ 19 साल का पुराना नाम है, जो एक बेंचमार्क है अपने आप में कि 19 साल के एक एक्सपीरियंस ट्रेडर से आप सीखते हैं। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए, टीम से बात कीजिए और लाइफ चेंजिंग मौका मत जाने दीजिए, क्योंकि जहां होती है सरस्वती माता वहीं होती है लक्ष्मी माता। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? देखिए, रोटी कपड़ा मकान, जिंदा रहने के लिए बस इतना ही चाहिए। ये आपने काफ़ी बार सुना होगा और मैंने भी कुछ वीडियो में कई बार बोला है जब भी टेक्सटाइल कंपनी की एनालिसिस की है। आज हम लोग इन तीनों में से किसी भी सेक्टर की बात नहीं करेंगे, मगर एक ऐसे सेक्टर की बात करेंगे जिसके बिना मकान नहीं बन सकता है, मतलब कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता है। और ख़ास बात यह है कि इस सेक्टर के टॉप फाइव कंपनी में से थर्ड एंड फोर्थ नंबर की ये कंपनी आती है। जब दोनों कंपनी एक ही कंपनी का हिस्सा कह लीजिए, एक ही प्रमोटर का हिस्सा कह लीजिए, तो इन्वेस्टमेंट किस में करें? क्या आप गेस कर पाएंगे अदानी जी से इसका कनेक्शन है? मैं किस सीमेंट कंपनी की बात कर रहा हूं? थोड़ा सा फटाफट कमेंट में बता दीजिए। अदानी ग्रुप के स्टॉक एनालिसिस सीरीज में हमने अब तक अदानी के काफ़ी स्टॉक की डिटेल एनालिसिस की है, आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया है। प्लीज़ अगर आपने नहीं देखी हो तो ज़रूर देखिएगा। और अब आप लोगों की रिक्वेस्ट आई है acc और ambuja cement के कंपेयर के लिए, क्योंकि दोनों अदानी ग्रुप की हैं तो टॉप फाइव सीमेंट कंपनी है, तो किस में इन्वेस्ट करना सही होगा, कौन ज़्यादा अच्छा है, तो हम पूरी एनालिसिस करेंगे। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो कंपनी के बिजनेस से लेकर फाइनेंशियल तक देखेंगे, डेटा फैक्ट पर बात करेंगे और बहुत प्यार से डिसीजन लेंगे। तो acc इनकॉर्पोरेट हुआ था 1936 में और अंबुजा आया था 1993 में। तो स्टार्ट करते हैं बिजनेस को समझते हुए कि acc और ambuja cement दोनों सीमेंट मैन्युफैक्चर करते हैं और सेल करते हैं।
इनके सीमेंट के स्ट्रेंथ की बात करें तो एसीसी का सीमेंट अपने स्ट्रेंथ की वजह से जाना जाता है और ज़्यादातर बड़े प्रोजेक्ट में यूज़ होता है। दूसरी तरफ ambuja cement small construction project में यूज़ होता है। एसीसी सीमेंट की जो कैपेसिटी है 34.45 मिलियन टन पर एनम है और ambuja cement की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है 31 मिलियन टन पर एनम है। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन देखें तो एसीसी अपने टोटल कैपेसिटी का 79% यूटिलाइज कर रहा है और अंबुजा 86% कर रहा है। कैपेसिटी वाइज एसीसी आगे है फिलहाल, मगर कैपेसिटी यूटिलाइजेशन में अंबुजा आगे है। ये दोनों कंपनी दो तरीके से मार्केट में प्रोडक्ट सेल करती है, एक तो डायरेक्ट फाइनल कस्टमर को और दूसरा होलसेलर या बिजनेसमैन को। होलसेलर फिर आगे सेल करते हैं, जो डायरेक्ट कस्टमर को सेल किया जाता है इसे बोला जाता है बी टू सी, मतलब बिजनेस टू कस्टमर। जो होलसेल या बिजनेस को सेल किया जाता है उसे बोला जाता है बी टू बी, मतलब बिजनेस टू बिजनेस। इन्हीं दो तरीके से ये दोनों कंपनी अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। इन दोनों तरीकों में रेवेन्यू देखें तो एसीसी का रेवेन्यू जो है 79% रेवेन्यू बी टू सी से आता है और 21% बी टू बी से। अंबुजा का देखें तो 80% बी टू सी से आता है और 20% बी टू बी से। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क देखें तो एसीसी के पास 56,000 चैनल पार्टनर है और अंबुजा के पास 5,000 डीलर। चैनल पार्टनर एसीसी के पास ज़्यादा है, मगर एसीसी ज़्यादातर इंडिया में ही ऑपरेट करता है और ambuja cement 80 कंट्री में अवेलेबल है। यहाँ तक हम लोग एसीसी और ambuja cement के business capacity, revenue model, distribution network को समझ चुके हैं। अब देखते हैं इन दोनों के फाइनेंशियल। दोनों कंपनी के फाइनेंशियल को हम लोग चार तरीके से, चार रेशियो पर देखते हैं: return ratio, efficiency ratio, debt ratio, valuation ratio. Return ratio हमें बताएगा कि कौन कितना रिटर्न जनरेट कर रहा है। तो एसीसी का आरओई है 5.11% और 5 ईयर का एवरेज आरओई है 11.6%। अंबुजा का आरओई है 7.3 और 5 ईयर का एवरेज आरओई है 9.72। एसीसी और अंबुजा दोनों करंट आरओई अपने एवरेज से और इंडस्ट्री एवरेज 9.72% से कम है। एसीसी का आरओसी है 7.23% और 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 15.21%। अंबुजा का आरओसी है 10.7%, 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 16.49%। दोनों का करंट आरओसी अपने एवरेज से इंडस्ट्री एवरेज 12.98% से कम है। रिटर्न ऑन एसेट देखें तो एसीसी का आरओए है 3.5% और ambuja cement का आरओए है 5.04% और इस इंडस्ट्री का एवरेज आरओए है 4.06। मतलब ambuja cement अपने एसेट पे ज़्यादा रिटर्न बना रहा है एसीसी और पूरे इंडस्ट्री के एवरेज के मुकाबले।
अब देखते हैं inventory turnover ratio. Ambuja cement का इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो है 4.43 और acc cement का इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो है 5.73 और पूरे इंडस्ट्री का एवरेज कितना है पता है? 4.32। मतलब acc अपने इन्वेंट्री को जल्दी सेल करके इन्वेंट्री टर्नओवर ज़्यादा करता है। कैश साइकिल देखें तो ambuja cement का कैश साइकिल है 105 और acc का 35.5, इंडस्ट्री का एवरेज है 40.66। तो acc ज़्यादा टर्नओवर के साथ कैश भी जल्दी रिसीव कर लेता है। वहीं ambuja cement को इंडस्ट्री एवरेज से काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है अपने प्रोडक्ट को सेल करके कैश लेने में। डेट रेशियो देखें तो ambuja cement का डेट टू इक्विटी है 0.02 और acc का है 0.01। इंडस्ट्री का एवरेज है 0.44, मतलब दोनों कंपनी पर कर्ज का बर्डन नहीं है। अब तक हम लोग कंपनी के business model, financial ratio, debt ratio देख चुके हैं और अब टाइम है वैल्यूएशन देखने का, तभी तो पता चलेगा कौन सस्ता है कौन महंगा है। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो जल्दी से कर दीजिए। और आपको क्या लगता है किस में इन्वेस्ट करना चाहिए, मेरी बात सुनने से पहले आप तो बताइए जिससे मज़ा आ सके कि आप सही हैं या गलत। अब देखते हैं वैल्यूएशन। तो ambuja cement का पीई है 34.09, acc का पीई है 47.94, इंडस्ट्री का पीई है 30.49। पी रेशियो में दोनों अपने इंडस्ट्री पीई से ऊपर है, मतलब ओवर प्राइस्ड। अंबुजा का पीजी रेशियो है 5.2, acc का पीजी है माइनस नाइन पॉइंट सेवन एट। ऐसा इसलिए क्योंकि acc का 10 ईयर, 5 ईयर, 3 ईयर सारे compounding net profit growth negative है। जब ग्रोथ ही नहीं है तो पीजी रेशियो निगेटिव ही आएगा। इस इंडस्ट्री का पीजी रेशियो है 1.31, मतलब पी और पीजी रेशियो पे ये दोनों कंपनी ओवर प्राइस्ड है। Current price by book value देखते हैं तो ambuja cement का प्राइस टू बुक वैल्यू है 2.69 और acc का है 2.49 और इस इंडस्ट्री का है 2.79। मतलब प्राइस टू बुक वैल्यू के अनुसार फेयर प्राइस दिख रहा है दोनों का। तो चलिए अब पॉइंट को समरी में लाते हैं। बिजनेस मॉडल लगभग सेम है, दोनों अदानी ग्रुप की कंपनी है, लेकिन रिटर्न रेशियो के बेसिस पर दोनों अपने एवरेज और इंडस्ट्री एवरेज दोनों से नीचे है और साथ में acc का 10 साल का कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ निगेटिव है। ऐसे में मुझे नहीं लगता है कि acc एक इन्वेस्टेबल ऑप्शन है। उसके अलावा ambuja cement की बात करें तो एटलीस्ट पीईजी रेशियो अपने इंडस्ट्री के पीईजी के पास आने का वेट करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। और साथ में जैसा कि आपको पता है अदानी ग्रुप पर जो एलिगेशन की कहानी लग रही है उससे ऑलरेडी उसकी पिटाई चल रही है, वो भी आपको एक ध्यान देने की बात है, क्योंकि उससे क्या होता है <clears throat> शेयर चाहे कितना भी अच्छा रहे वहाँ पर एक निगेटिव सेंटिमेंट्स क्रिएट ज़रूर होता है। लेकिन अगर टेक्निकल बेसिस पे मैं अगर देखने जाता हूँ तो 274 के पास का ambuja cement का काफ़ी अच्छा लेवल लगता है और 274 के पास का जो लेवल लगता है उससे मुझे लगता है वो वैल्यूएशन को भी थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, पूरा नहीं, थोड़ा बहुत एडजस्ट करने में हेल्प मिलेगी। तो ये थी वो एडवाइस जिसके कारण आप भी कहीं और देखते हो तो ये पाते हो ambuja cement में ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वेस्टमेंट की एडवाइस देते हैं, उसका रीज़न यही डिटेल एनालिसिस है। तो वीडियो को प्यार दीजिए, शेयर कीजिए और हमें भी प्यार देते रहिए, जिससे हम ऐसी एनालिसिस लाएं। नेक्स्ट कौन सी एनालिसिस बनानी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा।